हेलो नमस्कार student, welcome to innovationstudy channel. आप सभी का यहाँ पे स्वागत करते हैं। आज अपन लेके आए हैं 10वीं क्लास का 2024 मैथ के पेपर का सॉल्यूशंस। जैसा कि आप सभी को पता है कि हमने एक 25 मिनट की क्लास डाली थी, उसमें मैंने लगभग 60, 65, 70 लगभग क्वेश्चन प्रत्येक चैप्टर से 2, 4, 5, 4, 5 क्वेश्चन उठाए थे। और वो अगर आपने क्लास देखी है तो आपको पता चल जाएगा अभी भी पेपर कहाँ से बना था, ठीक है। और जिन विद्यार्थियों को ये डर था कि छठे, आठवें और दसवें चैप्टर में भय था, उसमें मैंने टारगेट किए थे दो दो क्वेश्चंस, उसके अलावा एक भी क्वेश्चन नहीं पूछा गया है। और अब इस सॉल्यूशन में आप सभी को पता चल जाएगा अभी किस लेवल का पेपर आया था और किस प्रकार का क्या क्या आप करके आए हैं। जल्दी से क्लास को शेयर मार दें, इसका सॉल्यूशन अपन पढ़ने वाले हैं। शुरू से लेके लास्ट तक जितने भी क्वेश्चन दे रखे हैं सभी का सॉल्यूशन अच्छे से रीड करेंगे, ठीक है। आप भी अपना आकलन कर सकते हैं, देख सकते हैं कि हाँ हमारे कितने क्वेश्चन सही हुए हैं, कितने नंबर आने चाहिए, ठीक है। ये देखना भी जरूरी होता है। जो 9th class में हैं आपके छोटे भाई बहन, उनको भी जरूर दिखाएं, क्योंकि वो अभी 10th class में हो चुके हैं, ऑलरेडी हो चुके हैं, यानी इसके 5 अप्रैल से एग्जाम हो जाएंगे और फिर नेक्स्ट जो क्लास लगेगी वो 10th class की लगेगी। तो उन बच्चों को भी जरूर शेयर करें कि हाँ ये 10वीं क्लास में आ, 2024 में मैथ का पेपर इस प्रकार से हुआ था, तो वो भी अपनी तैयारी सुव्यवस्थित तरीके से करें। चलेगा। ये पहला क्वेश्चन है आज की क्लास का। दो संख्याओं का महत्तम समावर्त्य 27 है, एचसीएफ दे रखा है, एलसीएम एक सौ बासठ दे रखा है, एक संख्या चौपन दे रखी है, दूसरी करनी है। तो क्या करेंगे, दोनों संख्याओं एचसीएफ गुणा एलसीएम करेंगे, एक सौ बासठ गुणा सत्ताईस और करेंगे भाग में चौपन, सत्ताईस एकम सत्ताईस, सत्ताईस दूनी चौपन, काटेंगे इक्यासी बार कटेगा, ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। इसके आपको शून्य निकालने, इसके आपको क्या निकालने, शून्य निकालने हैं। तो सबसे पहले इसको बराबर जीरो करेंगे, इसके फैक्टर करेंगे, तो अपन क्या लिखेंगे, एक्स की स्क्वायर माइनस में टू एक्स माइनस में आठ is equal to zero करेंगे। तो गुणा करने पे तो आना चाहिए हमारे पास में आठ और जोड़ने पे आना चाहिए माइनस के दो, तो माइनस के चार प्लस के दो एक्स ले लिया, माइनस के आठ is equal to zero कर दिया। फर्स्ट दो से एक्स माइनस में चार बाहर निकल गया, एक्स कॉमन आ गया, प्लस में दो कॉमन आ गया, एक्स माइनस में चार। इसका मतलब यहां से एक्स का रिजल्ट एक तो प्लस का चार आएगा, एक माइनस के दो आएगा, तो प्लस का चार माइनस के दो, ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा। सही है, कोई दिक्कत नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन भी चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में दे रखा है पहली संख्या x का दुगना दूसरी संख्या y के सात गुने से सात कम है, निम्न में से कौन सा समीकरण सही है। इसने बोला है पहली संख्या x का दुगना यानी टू एक्स, ठीक है, x का दुगना दूसरी संख्या वाई वाई के सात गुने से यानी सात वाई से पांच कम है, तो अब बताओ किसमें से क्या घटाओ, तो यहाँ पे कम कौन है, सात वाई के सात गुने से पांच कम है, कौन है कम है, यानी टू एक्स कम है, तो टू एक्स में क्या कर देंगे, पांच जोड़ देंगे, बराबर कर देंगे। अब इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं, तो two x is equal to क्या बन जाएगा, सात वाई प्लस का इधर जाके माइनस का बन जाएगा, तो two x is equal to सात वाई माइनस में पांच, ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। यदि किसी समांतर श्रेणी का प्रथम पद ए चार अंतर तीन हो तो अनुवा पद ज्ञात करने का सूत्र क्या होता है, A N is equal to होता है ए प्लस एन माइनस में वन इंटू डी। तो मान रख दो, प्रथम पद दो प्लस एन माइनस में वन इंटू डी का मान कितना है तीन, तीन का गुणा कर देंगे दो प्लस थ्री एन माइनस में तीन, तो ये रिजल्ट आ जाएगा थ्री एन माइनस में एक, माइनस का तीन प्लस का दो तो माइनस का एक बच गया, थ्री एन माइनस में एक, ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन भी चलती, तीन के प्रथम पांच गुणजों का योगफल ज्ञात करना है, तो तीन प्लस तीन के प्रथम पांच गुणजों का योगफल ज्ञात करना है, ठीक है, तो किस प्रकार से करो, या तो डायरेक्ट कर दो, कोई हार्ड है तो नहीं, तीन दूनी छह, तीन तिया नौ, तीन तिया नौ सॉरी, तीन चौके बारह और तीन पांच पंद्रह, इन सभी का योगफल ज्ञात करना है। तो छह तीन नौ, नौ अट्ठारह, अट्ठारह बीस तीस, अट्ठारह और बारह तीस, तीस चालीस और पैंतालीस, ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। इसमें दे रखा है किसी त्रिभुज पी क्यू आर में पी क्यू स्क्वायर प्लस में Q R square is equal to P R square, P R square यहाँ पे कर्ण है, P R square, P R यहाँ पे कर्ण है, तो पी आर यहाँ पे कर्ण हो गया, बच गया कौन, क्यू, क्यू पे क्या आएगा, समकोण होगा, तो कौन सा कोण समकोण है, तो क्यू कोण समकोण है, ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। बिंदु जीरो कोमा तीन की एक्स अक्ष से दूरी पूछी है, एक्स अक्ष से दूरी बतानी थी, एक्स अक्ष से दूरी बतानी है तो वाई का मान बताना था, तो एक्स अक्ष से दूरी क्या होगी, तीन होगी, और वाई अक्ष से दूरी जीरो होती, ठीक है, विपरीत बताना था, ये अच्छे से आपको रीड करवाया गया था। टू साइन पैंतालीस कॉस पैंतालीस, तो टू साइन पैंतालीस का मान एक बटा रूट दो और कॉस पैंतालीस का मान एक बटा रूट दो, रूट दो गुणा रूट दो दो आएगा, ये कट जाएगा, रिजल्ट कितना आएगा एक, ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, यदि किसी वृक्ष की छाया उसकी ऊंचाई की एक बटा तीन गुणी हो तो सूर्य का उन्नयन कोण होगा। यदि किसी वृक्ष की छाया, अच्छा ये छाया उसकी ऊंचाई की, ये छाया है एक बटा रूट तीन है और ये कितनी है, एक है, समझ रहे हैं? तो उन्नयन कोण पूछा है तो लंब बटा आधार होता है, लंब बटे आधार का मान एक बटा रूट तीन है, ये रूट तीन ऊपर चला जाएगा तो टेन की टर्म में रूट तीन किसका मान होता है, साठ का मान, तो ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। किसी वृक्ष के व्यास के सिरों पे खींची गई, किसी सॉरी वृक्ष नहीं वृत्त, किसी वृत्त के व्यास के सिरों पे खींची गई स्पर्श रेखाएं परस्पर पे होती है इस प्रकार से, ये एक दूसरे की क्या होती है, समांतर होती है, ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। यदि एक वृत्त की परिधि सात एक सौ छिहत्तर सेंटीमीटर है, उसकी त्रिज्या क्या होती है, वृत्त की परिधि होती है टू पाई आर बराबर एक सौ छिहत्तर, तो आर का मान कितना हो जाएगा, एक सौ छिहत्तर बटे दो गुणा बाईस गुणा सात ऊपर चला जाएगा, बाईस छिका नहीं कितना होगा आठ, बाईस आठा क्या, बाईस आठा दो से काटेंगे, बाईस आठा एक सौ छिहत्तर होते, दो से काटेंगे इसको तो चार चार सात अट्ठाईस, ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। यदि एक गोले का आयतन 36 पाई घन सेमी है तो उसकी त्रिज्या क्या होगी? गोले का आयतन दे दिया चार बटा तीन पाई आर की क्यूब बराबर आपको दे दिया छत्तीस पाई, पाई से पाई सलटा दो, आर क्यूब बराबर क्या बनेगा छत्तीस, तीन भाग में गुणा में लग जाएगा और चार भाग में लग जाएगा, चार से काटोगे चार नहीं छत्तीस, नौ तिया सत्ताईस, आर का मान कितना आएगा तीन, तीन गुणा तीन गुणा तीन सत्ताईस हो जाएगा, आर का मान तीन है, ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। प्रथम ग्यारह पूर्ण संख्याओं का माध्य क्या होगा? तो जीरो प्लस एक प्लस दो प्लस तीन प्लस चार प्लस पाँच प्लस छः प्लस सात प्लस आठ प्लस नौ प्लस दस बटे ग्यारह। प्रथम ग्यारह पूर्ण संख्याएं जीरो से शुरू होती है, सभी का राशियों का योग बटे राशियों की संख्या दो और एक तीन, तीन और तीन छह, छह और चार दस, दस और पांच पंद्रह, पंद्रह और छह इक्कीस, इक्कीस और सात अट्ठाईस, अट्ठाईस और आठ छत्तीस, छत्तीस और नौ पैंतालीस, पैंतालीस और दस पचपन, तो पचपन बटे ग्यारह करेंगे तो ग्यारह पंजे पचपन, ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। बहुलक पूछा जो ज्यादा बार आए वही बहुलक है, तीन एक दो तीन तीन चार पांच बार आ गया, इसका मतलब बहुलक ही भी तीन ही होगा, सबसे ज्यादा बार आया वही बहुलक होगा। तो देख लो इसमें तीन सबसे ज्यादा बार आया है, नॉर्मल है। पी ई की प्रायिकता दे रखी है अपन को, पी ई नहीं पी डैश की पूछिए, पी ई डैश की पूछिए, तो इसका मतलब एक में से जीरो पॉइंट जीरो पांच घटाएंगे तो ये आएगा जीरो पॉइंट नौ पांच, जीरो पॉइंट नौ पांच, ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्नलिखित में से रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी, निम्नलिखित में से आपको क्या करना है, रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है। का ग्यारहवां पद पूछा है, क्या पूछा है इसका, ग्यारहवां पद पूछा है। तो ए ग्यारह बराबर क्या होता है, ए ग्यारह बराबर होता है ए प्लस दस डी होता है, ए प्लस दस डी। ए का मान माइनस तीन प्लस दस, डी का मान कितना है, दस तो मल्टीप्लाई में कर देंगे, दस गुणा डी का मान कितना है वो देख लेते हैं। डी होता है ए टू माइनस में ए वन, डी बराबर होता है ए टू माइनस में ए वन। ए टू का मान है माइनस के एक बटा दो, माइनस और माइनस प्लस तीन बटा एक, एलसीएम आएगा दो, माइनस एक प्लस तीन दूनी छः, पाँच बटे दो आएगा, पाँच बटे दो, दो से काटेंगे पाँच बार, पाँच पाँच पच्चीस, माइनस का तीन प्लस पच्चीस, तो रिजल्ट कितना आएगा बाईस, बाईस आ जाएगा। तो ग्यारहवां पद क्या आ गया, बाईस आएगा। कॉस स्क्वायर साठ डिग्री माइनस में साइन स्क्वायर साठ डिग्री का मान क्या होगा, कॉस साठ का मान होता है एक बटा दो का स्क्वायर माइनस में साइन साठ का मान होता है रूट तीन बटा दो का स्क्वायर, तो ये रिजल्ट आएगा एक बटा चार माइनस में तीन बटा चार, एलसीएम कितना आएगा चार, यहाँ पे कितना आएगा एक माइनस में तीन यानी माइनस का दो बटे चार, काटोगे तो माइनस का एक बटा दो आएगा, माइनस का एक बटा दो, तो माइनस का एक बटा दो आएगा इसका मान। Is that clear? Next question पे चलते हैं। यदि वृत्त का क्षेत्रफल एक सौ चौवन सेंटीमीटर स्क्वायर है, इसकी त्रिज्या क्या है बताओ। वृत्त का क्षेत्रफल होता है pi r square, pi r square बराबर एक सौ चौपन, तो आर स्क्वायर बराबर कितना होगा एक सौ चौपन गुणा सात बटे बाईस, बाईस सात चौपन सातों सातों उनचास, तो आर का मान कितना आएगा सात सेंटीमीटर आएगा। तो आर का मान कितना आएगा सात सेंटीमीटर। यदि एक शंकु की त्रिज्या छह सेंटीमीटर है, ऊंचाई आठ सेंटीमीटर है, तो उसकी तिर्यक ऊंचाई ज्ञात करनी। एक शंकु की, ये देखो, एक शंकु की ऊंचाई छह त्रिज्या छह सेंटीमीटर है, छह सेंटीमीटर है, ऊंचाई आठ सेंटीमीटर है, तो कितना हो जाएगा आठ आठ चौंसठ प्लस छः छः छत्तीस, कितना हो जाएगा सौ, सौ का वर्गमूल कितना होता है दस, तो ये दस आ जाएगा। कितनी आएगी ऊंचाई की, तिर्यक ऊंचाई एल का मान पूछा था, एल बराबर क्या होता है, फॉर्मूला तो जानते होंगे, एल बराबर होता है एच स्क्वायर प्लस में आर स्क्वायर होता है। Is that clear? इतना समझ गए होंगे। थोड़ा सा मैं इसको पतला कर लेता हूँ इंक को, अरे हो जा बबुआ, नहीं हो रहा अभी, क्या करें इसका कोई इलाज। चलो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ये डायरेक्ट बोला था मैंने, याद करके जाना है। तीन गुणा माध्यक बराबर दो, तीन माध्यक बराबर होता है दो माध्य प्लस बहुलक। क्या होता है यहाँ पे, सॉरी बहुलक आएगा, क्या नाम आएगा? बहुलक आएगा। बस यही फॉर्मूला। वर्ग चिन्ह, वर्ग अंतराल साठ से पिचहत्तर का वर्ग चिन्ह क्या होता है? इसके बीचों बीच का मान बताना है। अगर वैसे नहीं आए ना, साठ प्लस पिचहत्तर भाग में दो कर दो, पाँच सात छः तेरह, एक सौ पिचहत्तर बटा दो का भाग दे दो, छह दूनी बारह बच गया एक, पंद्रह, आठ दूनी सात दूनी चौदह, सात बार कर दो भाई, यही तो होगा साठ और पिचहत्तर का सात दूनी चौदह पॉइंट पाँच, सड़सठ पॉइंट पाँच आएगा लगभग। यही तो गलती नहीं करती कैलकुलेशन में, कई बार फास्ट में गलती हो जाती है। पैंसठ दूनी तीस हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं, सड़सठ पॉइंट पाँच ही आएगा। दोनों को जोड़ के दो का भाग है। एक पासे को उछालने पर छह से बड़ा अंक आने की प्रायिकता जीरो होती है, कोई दिक्कत नहीं, छह से बड़ा अंक आ ही नहीं सकता। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। आपको दे रखा है x बराबर दो की क्यूब गुणा तीन की स्क्वायर और y बराबर दो की स्क्वायर गुणा तीन की स्क्वायर हो तो x और y का लघुत्तम समावर्त्य क्या होगा? एलसीएम पूछा है। एलसीएम में कॉमन भी आता है और नॉन कॉमन भी आता है। तो x बराबर क्या है, मैं यहाँ पे लिखता हूँ दो गुणा दो गुणा दो गुणा तीन गुणा तीन, और y बराबर होता है, y बराबर दे रखा है दो गुणा दो गुणा आपको दे रखा है तीन गुणा तीन। इसमें से एक कॉमन ये आ गया, एक कॉमन ये आ गया, एक कॉमन ये आ गया, एक कॉमन ये आ गया। तो यहाँ पे देखते हैं जो कॉमन आएगा वो तो आएगा दो गुणा दो गुणा दो नहीं है तीन गुणा तीन, और जो बच गया वो भी आएगा दो, तो कितना आएगा दो दुए चार, चार तिया बारह, बारह तिया छत्तीस, छत्तीस दूनी बहत्तर, तो इसका एलसीएम कितना आएगा बहत्तर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। के शून्य ज्ञात कीजिए, इसके शून्य क्या होंगे, एक्स स्क्वायर माइनस में तीन बराबर जीरो करते हैं तो ये क्या रिजल्ट क्या होगा, एक्स की square is equal to plus का तीन हो जाएगा, एक्स का स्क्वायर हटाएंगे तो प्लस माइनस में रूट तीन आएगा, प्लस माइनस में रूट तीन, ये इसके क्या आएंगे शून्य का आएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं कि रैखिक समीकरण युग्म को हल करना है आपको। तो x प्लस वाई बराबर चौदह दे रखा था और x माइनस में y बराबर चार दे रखा था, दोनों को सोल्व करेंगे कट जाएगा, x x to x हो जाएगा, two x is equal to अट्ठारह हो जाएगा, इधर चौदह और चार अट्ठारह हो गए, x का मान कितना आ गया नौ आ गया, अट्ठारह बटे दो नौ आ गया, नौ यहाँ पे रख देंगे, चौदह माइनस में नौ करेंगे तो पाँच आ जाएगा, तो y का मान कितना आ जाएगा पाँच और x का मान ये आ गया। ये छठे चैप्टर का क्वेश्चन है, D C D E B C के समांतर है तो इसी का मान ज्ञात करना, ये आपने x मान लिया, ये आपने x मान लिया, तो अब इसका सॉल्यूशन क्या करेंगे, एक पॉइंट पाँच बटे तीन इज इक्वल टू एक बटा एक्स, तिरछा गुणा कर दो तो एक्स बराबर आ जाएगा तीन बटा एक पॉइंट पाँच, पॉइंट हटाओगे ऊपर दस लग जाएगा, यानी तीस बटा पंद्रह, तीस में पंद्रह का भाग दो दो आएगा, दो उत्तर आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, बहुत सिंपल है कि बीच की दूरी दूरी सूत्र लगाना था, P Q is equal to लगाना था, ये आ जाएगा एक्स टू माइनस में एक्स वन, यानी एक्स टू का मान माइनस ए और माइनस माइनस और माइनस प्लस ए का स्क्वायर प्लस ये है माइनस ए और ये है माइनस ए का स्क्वायर, तो ये तो जीरो हो गया, प्लस माइनस कट गया, रिजल्ट जीरो हो गया। पी क्यू बराबर आगे वाला बचेगा माइनस के दो ए का स्क्वायर और दो ए का स्क्वायर करोगे तो रूट के अंदर कितना आ जाएगा, चार ए स्क्वायर आएगा, तो ये आएगा टू ए। पी क्यू का मान कितना आएगा, टू ए रिजल्ट आ जाएगा। इसके बाद में चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है छह नंबर देखिएगा, एक ऊर्ध्वाधर खंबे, एक ऊर्ध्वाधर खंबे की परछाई खंबे की ऊंचाई के बराबर है, तो सूर्य का उन्नयन कोण ज्ञात कीजिए। सूर्य का उन्नयन कोण ज्ञात करना है, जब लंबाई लंब और आधार बराबर होते हैं तो सूर्य का उन्नयन कोण 45 डिग्री होता है हमेशा, क्योंकि टेन लंब बटे आधार होता है, टेन 45 का मान एक होता है, तो एक बटा एक एक ही होता है, तो यहाँ पे थीटा का मान कितना आ जाएगा, उन्नयन कोण कितना आ जाएगा, 45 डिग्री आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको दे रखा है, एक मीनार के आधार बिंदु से 100 मीटर की दूरी पर स्थित एक बिंदु से उसके शिखर का उन्नयन कोण 60 डिग्री है, तो मीनार की ऊंचाई ज्ञात करनी है। तो मीनार की ऊंचाई ज्ञात करनी है, एक बिंदु से उसके शिखर का उन्नयन कोण 60 डिग्री है, मीनार की ऊंचाई ज्ञात करनी है। बताओ, यहाँ से 100 मीटर है, ये आपको दे रखा है 60 डिग्री, ये एच ज्ञात करना है, तो टेन बराबर होता है, टेन थीटा बराबर लंब बटे आधार होता है, तो टेन थीटा का मान 60 डिग्री है, टेन साठ का मान होता है रूट तीन, रूट तीन बटा एक और ये एच बटा सौ, ठीक, लंब बटा आधार गुणा कर दो तो एच बराबर कितना आ जाएगा, सौ रूट तीन आएगा, सौ रूट तीन मीटर में है तो मीटर में आ जाएगा। नेक्स्ट, वृत्त की त्रिज्या सात सेंटीमीटर है, केंद्र पे साठ डिग्री का कोण चाप है, चाप की लंबाई ज्ञात करनी है। चाप की लंबाई आपको पता है थीटा, थीटा का मान कितना है साठ डिग्री, मैं डायरेक्ट रख रहा हूँ, साठ बटे तीन सौ साठ गुणा में दो गुणा में बाईस, पाई का मान बाईस बटे सात गुणा में आर का मान सात है, सात से सात कटेगा, छः से काट देंगे, छः बार कटेगा ना, छः छः छत्तीस, छः को काटेंगे तीन बार, दो के पाड़े से काटेंगे दो एकम दो, यह आ जाएगा आपके पास में बाईस बटा तीन सेंटीमीटर चाप की लंबाई। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। एक घन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल एक हजार चौदह वर्ग मीटर है, घन की भुजा ज्ञात करनी। घन की भुजा, एक घन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल छह गुणा भुजा स्क्वायर होता है, छह गुणा भुजा स्क्वायर होता है, तो एक हजार चौदह में छह का भाग देंगे, छह एकम छह, बच गया चार, इकतालीस, छः का छत्तीस, छः के छत्तीस बच गया कितना, पाँच चौपन, छः निम चौपन, एक सौ उनहत्तर आ गया। एक सौ उनहत्तर का वर्गमूल कितना होगा, तेरह होगा, तेरह मीटर। कितना होगा, तेरह मीटर होगा। Is that clear? तो घन की भुजा तेरह मीटर आ जाएगी। सात सेमी त्रिज्या के गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल याद करो। सात सेमी त्रिज्या के गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना है तो सात सेमी त्रिज्या के गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल आपको पता है कितना होता है, चार पाई आर स्क्वायर होता है। तो चार गुणा बाईस बटा सात गुणा सात गुणा सात, सात से सात कटेगा, बाईस चौका अट्ठासी गुणा में सात, सातों आठों छप्पन, सातों आठों छप्पन, छप्पन का छः हासिल पाई पाँच, सातों आठ छप्पन, सतावन अठावन उनसठ साठ इकसठ, कितना आएगा इकसठ, यानी छः सौ सोलह किस में आएगा, सेंटीमीटर की स्क्वायर में आएगा, छः सौ सोलह सेंटीमीटर स्क्वायर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। सिद्ध कीजिए कि रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या बहुत बार करवाया गया, कोई दिक्कत नहीं कर दोगे। के शून्य ज्ञात करने थे, इसके आपको शून्य ज्ञात करने थे तो क्या करेंगे, टू एक्स की स्क्वायर माइनस में एक्स माइनस में छः बराबर जीरो करना था। Is that clear? गुणा करने पे बारह आना चाहिए तो टू एक्स की स्क्वायर माइनस के चार एक्स कर दिया, प्लस के तीन एक्स कर दिया, माइनस के छः बराबर जीरो कर दिया। घटाओगे जोड़ोगे तो माइनस का एक्स बचेगा, गुणा करोगे चार तीन बारह, पहले दो में से कॉमन ले लो, आपने कॉमन ले लिया, दो एक्स कॉमन आ गया, एक्स माइनस में दो बच गया और प्लस का तीन कॉमन आ गया तो एक्स माइनस में दो बच गया इज इक्वल टू जीरो हो गया। एक्स माइनस में दो और ये बच गया टू एक्स प्लस में तीन इज इक्वल टू जीरो, बराबर जीरो करेंगे तो एक्स का मान दो आएगा और एक्स का मान कितना आएगा, माइनस का तीन बटा दो आएगा। ये रिजल्ट आ गया, ये इसके दो शून्य आ गए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ये क्वेश्चन मैंने बताया था अच्छे से, दो संख्याओं का अंतर 26 है और एक संख्या दूसरी संख्या की तीन गुनी हो तो वे संख्याएं क्या होगी, तो संख्या ज्ञात कीजिए। तो आपको संख्या ज्ञात करनी थी, तो दो संख्याओं का अंतर यानी x माइनस में y बराबर छब्बीस है, एक संख्या दूसरी की तीन गुनी है, एक संख्या दूसरी संख्या की तीन गुनी है, एक संख्या x है वो दूसरी की तीन गुनी है यानी तीन वाई है, एक संख्या दूसरी संख्या की तीन गुनी है तो x बराबर तीन वाई है, तो यहाँ पे रख देंगे थ्री वाई, दो संख्याओं का अंतर छब्बीस है, एक संख्या ही तो एक संख्या दूसरी संख्या की तीन गुनी हो तो वे संख्या ज्ञात करो। तो अपन ने यहाँ पे क्या कर दिया, x की जगह थ्री वाई रख दिया समीकरण एक में, इसमें रख दो माइनस में y बराबर छब्बीस, थ्री वाई माइनस वाई यानी कितना आएगा टू वाई, टू वाई बराबर छब्बीस, तो y का मान कितना आएगा तेरह, तेरह आएगा, y का मान तेरह यहाँ पे रख देंगे तो x बराबर कितना हो जाएगा उनचालीस हो जाएगा, x बराबर उनचालीस और y बराबर तेरह।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभी अपन क्वेश्चन करके आए हैं एक जैसा इस तरीके का, बस ये इसके डी ई बी सी के समांतर हैं, तो बस हमें x का मान ज्ञात करना, तो इसमें क्या करना था, x बटा x माइनस में दो बराबर x प्लस दो बटे x माइनस में एक, तिरछा गुणा कर दो, ये आ जाएगा x का गुणा x माइनस एक के साथ में x की स्क्वायर माइनस में x is equal to x की स्क्वायर प्लस में टू एक्स माइनस के टू एक्स माइनस के चार, तो ये कट गया, ये कट गया, तो यहाँ पे बचेगा माइनस का x बराबर माइनस का चार, माइनस से माइनस कट गया, यानी x का मान कितना आ गया, चार आ गया। X का मान कितना आएगा, चार आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। आपको दे रखा है बिंदु की बिंदु के बीच की दूरी पाँच हो तो x का मान ज्ञात कीजिए। तो अपन क्या लगाएंगे, इसको बिंदु P मानेंगे, इसको Q मानेंगे, तो PQ के बीच की आपको दूरी पाँच इकाई दे रखी है, तो PQ का फॉर्मूला लगाएंगे, PQ is equal to आपके पास लग जाएगा पाँच माइनस में x का स्क्वायर प्लस में सात माइनस में तीन का स्क्वायर, दोनों तरफ वर्ग कर देंगे, PQ का मान भी रख देंगे पाँच, पाँच का वर्ग करेंगे, इधर वर्ग करेंगे ये रूट हट जाएगा, तो ये बनेगा पाँच माइनस में x का स्क्वायर सात माइनस में तीन चार, चार का वर्ग करना है। Is that clear? पाँच का वर्ग पच्चीस इज इक्वल टू यहाँ पे क्या बनेगा, a माइनस में b का whole square, a square minus a square plus b square minus में टू ए बी होता है। पाँच का वर्ग पच्चीस प्लस में x की स्क्वायर माइनस में पाँच दूनी दस एक्स प्लस में चार चौके सोलह, तो ये पच्चीस से पच्चीस कट जाएगा, रिजल्ट कितना आएगा आपके पास में, एक्स की स्क्वायर माइनस में दस एक्स प्लस में सोलह इज इक्वल टू जीरो। अब इसके आपको क्या करने हैं, टुकड़े करने हैं, यानी गुणा करने पे आपके पास आना चाहिए सोलह और जोड़ने और घटाने पे आना चाहिए माइनस के दस। ये कैसे संभव हो सकता है, ये तभी संभव हो सकता है जब अपन करेंगे आठ और आठ, तो वैसे मल्टीप्लाई वैसे तो सिस्टम बैठेगा नहीं, क्या करते हैं चार छः छः चार चार आठ आ जाएगा ना, थोड़ा सा कहीं पे लग रहा है, एक बार दोबारा देखते हैं। आप ले लेंगे इसमें माइनस के दोनों ले लेंगे, तो एक्स स्क्वायर माइनस के आठ एक्स माइनस के दो एक्स प्लस के सोलह बराबर जीरो आ जाएगा। तो फर्स्ट दो में से कॉमन आएगा तो ये रिजल्ट एक्स कॉमन आ गया, तो एक्स माइनस में आठ माइनस के दो, तो एक्स माइनस के आठ बराबर जीरो, तो एक्स माइनस के आठ और एक्स माइनस के दो बराबर जीरो, तो इसके शून्य का आ जाएंगे, एक्स का मान एक तो आएगा आठ, एक आएगा दो, आ, एक्स के मान है दो आएंगे, आठ और दो। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट है यदि टेन एक टेन ए बराबर एक तो साइन टू साइन ए और कोस ए का मान, तो टेन बराबर अपन जानते हैं, ये अपन त्रिभुज बनाए तो टेन बराबर लंब बटे आधार होता है, एक बटा एक दे रखा है, तो इसका कर्ण पाइथागोरस प्रमेय की सहायता से ज्ञात करेंगे तो टू आ जाएगा, ठीक है। तो अब आप जानते हैं टू साइन ए बराबर क्या हो जाएगा, लंब बटा कर्ण, तो लंब है और कर्ण दो है। अभी ये क्वेश्चन अपन करके आए हैं, वहां पे 45 रखा था, बस 45 यहीं पे बंदा है, कोई दिक्कत नहीं। और कॉस पैंतालीस, कॉस ए का मान कितना हो जाएगा, एक बटा आधार बटे कर्ण, सेम है, रूट दो गुणा रूट दो, दो से दो कट गया, रिजल्ट एक आ गया, उत्तर एक आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, दस नंबर देखिएगा, दस नंबर क्वेश्चन देखिएगा। दो खंभों के शीर्ष जिसकी ऊंचाई 20 मीटर तथा 14 मीटर है, एक तार से जुड़े हुए हैं। यदि देखो दो खंभे हैं, इस प्रकार से दो खंभे दे रखे हैं आपको, कोई दिक्कत नहीं, एक की ऊंचाई थोड़ी ज़्यादा है, एक की 20 और एक की 14 है। इस प्रकार इनके दोनों शीर्ष हैं वो तार से जुड़े हुए हैं और जो तार है वो क्षितिज के साथ में 30 डिग्री का कोण बना रहा है। ये आपको पता है 14 है, ये भी क्योंकि ये 14 है, ऊपर वाला कितने का बच गया, 6 का बच गया। अब आपको किस में निकालना है, तो तार सरल रेखीय रूप से जुड़ा हुआ है, तार की लंबाई ज्ञात करनी है। तो ये आपके पास में पता चल गया कि भी कर्ण है, कर्ण और ये आपको 6 दे रखा है, वो लंब दे रखा है। लंब और कर्ण किस में होता है रिलेशन, साइन में होता है, साइन 30 डिग्री इज इक्वल टू क्या होता है, लंब बटा कर्ण, लंब बटा कर्ण, कर्ण हमें ज्ञात करना है। साइन 30 का मान कितना होता है, एक बटा दो होता है, इज इक्वल टू छः बटा के होता है। तो के का मान कितना आएगा, छः दूनी बारह, बारह मीटर आएगा। के का मान कितना आ जाएगा, बारह मीटर आएगा। तो तार की लंबाई कितनी आएगी, बारह मीटर आएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। दो सहकेंद्रीय वृत्तों की त्रिज्याएं पाँच सेंटीमीटर तीन सेंटीमीटर है। बड़े वृत्त की जीवा, बड़े वृत्त की उस जीवा की लंबाई ज्ञात कीजिए जो छोटे वृत्त को स्पर्श करती है। इस प्रकार की आकृति बनेगी, दो सहकेंद्रीय वृत्त हैं, ऐसे टच होगा, इस प्रकार से, इस प्रकार से, इस प्रकार से। ये आपको तीन, ये आपको पाँच, ये आपको पाँच। तो आप निकालेंगे पाइथागोरस प्रमेय की सहायता से निकालेंगे या दोनों त्रिभुजों को सर्वांगसम करके निकालेंगे। तो ये चार सेंटीमीटर आएगा, ये भी चार सेंटीमीटर आएगा और टोटल चार और चार कितना हो जाएगा, आठ सेंटीमीटर इसका उत्तर हो जाएगा, आठ सेंटीमीटर इसका उत्तर हो जाएगा। छोटे वृत्त की स्पर्श रेखा की लंबाई ज्ञात करनी चाहिए जो बड़े वृत्त की जीवा है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। त्रिज्या 21 सेंटीमीटर वाले वृत्त का एक चाप केंद्र पे 60 डिग्री का कोण अंतरित करता है। चाप द्वारा बनाए गए त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल आपको ज्ञात करना है। तो इस प्रकार का हमने एक सर्कल खींच लिया, वृत्त खींच लिया। ये यहाँ पे 60 डिग्री का कोण बना रहा है, 60 डिग्री का कोण बना, चाप द्वारा बनाए गए त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो थीटा बटे तीन सौ साठ, थीटा का मान 60 है बटे तीन सौ साठ गुणा में पाई का मान कितना है बाईस बटे सात गुणा आर का मान है इक्कीस गुणा में इक्कीस, काट तो सात तीन इक्कीस तीन बार कटेगा, छः से काटोगे छः एकम छः, छः छः छत्तीस, इसको काटोगे तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, दो से काटोगे ग्यारह, तो ग्यारह गुणा इक्कीस, इक्कीस से कम इक्कीस दो, इक्कीस दूनी इक्कीस से कम इक्कीस बाईस तेईस, दो सौ इकतीस centimetre square. Next question पे चलते हैं। एक लंबवर्तीय, एक लंबवर्तीय बेलन का आधार, लंबवर्तीय बेलन है, बेलन का आधार तो वर्त की त्रिज्या वर्त का होता है, जिसकी ऊंचाई आपको पंद्रह दे दी है, इसका वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना है। वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल देखो, पहले तो अपन इसकी क्या निकालेंगे, निकालेंगे त्रिज्या, त्रिज्या निकालेंगे तो ऐसा क्वेश्चन ऊपर करके आए हैं जिसका क्षेत्रफल वर्त की त्रिज्या ज्ञात करके आए हैं, तो वर्त की त्रिज्या होती है pi r square is equal to एक सौ चौपन, तो आर स्क्वायर बराबर कितना हो जाएगा एक सौ चौपन बटे बाईस और गुणा में लग जाएगा सात, बाईस सात चौपन तो सात सात उनचास, तो आर का मान कितना आएगा सात आएगा, आर का मान सात आ जाएगा। वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना टू पाई आर एच लगेगा, दो गुणा पाई का मान बाईस बटे सात गुणा आर का मान कितना है सात है, गुणा में ऊंचाई कितनी है पंद्रह है, सात के पाड़े से सात कटेगा बाईस दूनी चौवालीस, चौवालीस गुणा पंद्रह कर दो, पंद्रह चौके साठ छः, पंद्रह चौके साठ और छः छियासठ, छः सौ साठ सेंटीमीटर स्क्वायर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। माध्य ज्ञात करना था, माध्य ज्ञात करना था, आप प्रत्यक्ष विधि से ज्ञात कर सकते हो, आप प्रत्यक्ष विधि से ज्ञात कर सकते हो। इससे कर देना एफ आई एक्स आई से, एफ आई एक्स आई आठ पंचालीस, छः छः छत्तीस, बारह छक्के बहत्तर, बारह सात चौरासी, आठ सात छप्पन, नौ पाँच पैंतालीस, दस छः के साठ, सभी को जोड़ के sigma F I X I कर दो, छः जी सॉरी पाँच छः ग्यारह, ग्यारह और चार पंद्रह, पंद्रह और छः इक्कीस, दो छः और चार दस, दस और पाँच पंद्रह, पंद्रह और आठ तेईस, तेईस और तीन छब्बीस, छब्बीस और चार तीस, तीस इकतीस बत्तीस, तीन सौ इक्कीस। यहाँ से आ जाएगा सिग्मा एफ आई ग्यारह, ग्यारह छः, ग्यारह सात अट्ठारह, अट्ठारह और बारह तीस, तीस और छः छत्तीस, छत्तीस और आठ चौवालीस, ये कितना आएगा चौवालीस। तो X bar is equal to क्या हो जाएगा sigma F I X I upon में सिग्मा एफ आई, तो ये आ जाएगा तीन सौ इक्कीस बटे चौवालीस, इसमें भाग दोगे तो आपका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। एक बच्चे के पास ऐसा पासा है जिनके छह फलकों में पर अधिक जो जो भी संख्याएं लिखी हुई है छह फलकों पे इस प्रकार से लिखी है। इसने पूछा ए प्राप्त होने की और डी प्राप्त होने की, एक ही बार फेंका जाता है, इस पासे को एक बार फेंका जाता है, तो ए प्राप्त है कितनी बार, एक और एक दो बराबर, दो बराबर छः, तो आएगा एक बटा तीन। वह डी प्राप्त करने की प्रायिकता एक ही बार है तो एक बटा छः आ जाएगी और इसकी आ जाएगी एक बटा तीन।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। सेक्शन सी दे रखा है, दस और दो सौ पचास के बीच में चार के गुणज कौन से होंगे? एक तो बारह हो जाएगा, एक सोलह हो जाएगा, एक बीस हो जाएगा, डैश एस दो सौ अड़तालीस हो जाएगा। चार के गुण हो जाएंगे, ए पी बन गई। ए वन का मान बारह है, डी का मान चार है, ए टू का मान सोलह है। Is that clear? इस प्रकार से कर दोगे। चार के कितने गुण, एन का मान ज्ञात करोगे तो A N is equal to हो जाएगा ए प्लस एन माइनस में वन इंटू डी। ठीक, एन का मान ज्ञात करना है, इस फॉर्मूले में वैल्यू रख देना। ए एन का मान यहाँ पे दो सौ अड़तालीस है, ए का मान बारह है, एन का मान ज्ञात करना है और डी का मान चार है, डी का मान चार है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। जीरो और पचास के बीच में विषम संख्याओं का योगफल ज्ञात करना है। जीरो और पचास के बीच में विषम संख्याएं कितनी होगी? पचास, पचास और पच्चीस हो जाएगी, आधी आधी। पहले एन का मान ज्ञात कर लेना। विषम संख्याएं एक तीन पाँच सात इस प्रकार से लास्ट जाएगा तो उनचास तक जाएगा। तो यहाँ पे एन का मान कितना आएगा? एन बराबर पचास आएगा, सॉरी एन का मान पच्चीस, पचास नहीं आएगा, एन का मान पच्चीस आएगा। इस दैट के लिए इनका योगफल ज्ञात करना है। एस पच्चीस का मान ज्ञात करना है। ए वन का मान कितना है? एक है। डी का मान कितना है? तीन माइनस में एक बराबर दो है। Is that clear? और अंतिम पद क्या है? एक, ये उनचास है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। यदि बिंदु ए बी सी डी एक समांतर चतुर्भुज के शीर्ष हैं तो इसी क्रम में हो तो बताओ पी का मान क्या होगा? इसी क्रम में पी का मान बताना क्या होगा? तो पी का मान हो जाएगा समांतर क्रम, नहीं, समांतर चतुर्भुज के शीर्षों के निर्देशांक है ना, तो देखिएगा ये बन जाएगा। इसके जो विकर्ण है वो बिंदु डी पे काटेंगे तो A B C D, A C की सहायता से ए सी का मध्य बिंदु ओ और बी डी का मध्य बिंदु, बी डी का मध्य बिंदु ओ है, तो मध्य बिंदु निर्देशांक मध्य बिंदु सूत्र की सहायता से X one plus X two बटा दो, Y one plus Y two बटा दो की सहायता से ओ के निर्देशांक ज्ञात कर लेंगे और फिर इनकी तुलना कर देंगे तो हमारे पास में पी का मान आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। उस बिंदु के निर्देशांक ज्ञात कीजिए जो बिंदुओं, इसमें से कोई एक करना था लेकिन मैं दोनों ही समझा रहा हूं आपको। दो बिंदुओं माइनस एक कोमा सात और माइन चार कोमा माइनस तीन को मिलाने वाले रेखाखंड को दो अनुपात तीन में विभाजित करता है। अब दो अनुपात तीन में विभाजित करता है जिसका मतलब क्या हो गया, ये बिंदु हो गए, इसका एम वन का मान तो दो आ गया दो और एम टू का मान आ गया तीन, ये आ गया आपके पास में माइनस एक कोमा सात और ये आ गया चार कोमा माइनस के तीन। तो इस बिंदु P के निर्देशांक मान लिए x comma Y है, x comma Y है, तो वही लगेगा यहाँ पे फॉर्मूला x बराबर m one x two plus में m two x one upon में एम वन प्लस में एम टू, विभाजन सूत्र लग जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। सिद्ध कीजिए कि वृत्त के परिगत एक समांतर चतुर्भुज है। वृत्त के परिगत एक समांतर चतुर्भुज सम चतुर्भुज होता है। तो देखो एक वृत्त के परिगत आपको एक समांतर चतुर्भुज बनाना है, थोड़ा सा अलग, एक मिनट देखना। तो देखो यहां से क्या बन जाएगा, इस प्रकार से, ऐसे ऐसे, ये समांतर चतुर्भुज बन गया। वृत्त के परिगत है, ये बिंदु P मान लिया, Q मान लिया, R मान लिया, S मान लिया, A B C और D मान लिया। ठीक है, हमें दे रखा है यहां से PQ बराबर SR और PS बटे बराबर दे रखा है RQ। ठीक है, एक परिगत समांतर चतुर्भुज सम चतुर्भुज होता है, सभी भुजाएं बराबर लेके आनी है। कौन सा रूल लगाएंगे, यहां से लिखेंगे पी ए बराबर पी डी, क्यों? क्योंकि बाह्य बिंदु से खींची गई स्पर्श रेखाओं की लंबाई बराबर होती है। इसी प्रकार से लिखेंगे ए क्यू बराबर बी क्यू, और फिर लिखेंगे सी आर बराबर बी आर, और ये लिखेंगे सी एस बराबर डी एस। इसकी सहायता से हो जाएगा। और ये दूसरा हो जाएगा, सिद्ध कीजिए कि वृत्त के परिगत बने चतुर्भुज के आमने सामने की भुजाएं वृत्त के केंद्र पर संपूरक कोण अंतरित करती है। संपूरक मत, मतलब हो गया 180 डिग्री। सेम इसी प्रकार से बनेगा, इसी प्रकार से बनेगा डायग्राम, यही यही रखता हूं मैं, इस प्रकार का बताना है आपको। ठीक है, ऐसे बताना है, ये बताना है। तो आपको इसमें बताना है एंगल पी ओ ओ बिंदु मान लिया, O Q plus angle S O R बराबर 180 डिग्री, ये सिद्ध करना है। वेरी सिंपल, चार अलग अलग भागों में तोड़ सकते हैं, वेरी सिंपल है। 10.2 का क्वेश्चन है, जाके देख सकते हैं। ठीक है, बाकी आपका ये माध्य माध्यक आया था, माध्यक में सीएफ ज्ञात करना था, वेरी सिंपल है, कोई दिक्कत नहीं, निकाल लो ऐसे। थोड़ा सा कंफ्यूज करने वाला क्वेश्चन मैं बता देता हूँ यहाँ पे क्या था, अभी तक तो आया नहीं कोई क्वेश्चन अभी तक तो। निम्नलिखित बारंबारता बंटन का माध्य दे रखा है, एक्स बार का मान दे रखा है, क्या का मान ज्ञात करना था। प्रत्यक्ष विधि से कर दो, कोई दिक्कत नहीं, डायरेक्ट करो, क्या दिक्कत होगी, डायरेक्ट मारो ना चला के ऐसे। क्या है सर जी प्रत्यक्ष विधि, एफ आई एक्स आई, ठीक है, एक्स आई एफ आई कोई भी, तीस साठ पिचहत्तर पैंतीस के नब्बे, ठीक है, फिर जोड़ दो इनको, इस विधि से कर दो। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। एक समकोण त्रिभुज की ऊंचाई, एक समकोण त्रिभुज की ऊंचाई आधार से सात सेंटीमीटर का आधार एक्स है तो ये हो जाएगा एक्स माइनस में सात, और ये आपके पास में तेरह है, कर्ण तेरह है। अन्य दो भुजाएं ज्ञात कीजिए, चार नंबर को क्वेश्चन हो रहा वाह वाह बंट काट दियो। पाइथागोरस पर में, पाइथागोरस पर में लगा दो, क्या बनेगा? पाइथागोरस पर में लगाओगे तो तेरह का वर्ग इज इक्वल टू हो जाएगा एक्स का वर्ग प्लस एक्स माइनस में सात का वर्ग, यहां से एक्स का मान आ जाएगा। Is that clear? X का मान बारह आएगा, एक्स का मान बारह आएगा तो ये कितना आ जाएगा? पाँच आएगा। चेक कर लेना, एक्स का मान बारह और पाँच आएगा। पाइथागोरस प्रमेय को सेटिस्फाई करो। दो क्रमागत धनात्मक पूर्णांक ज्ञात कीजिए जिनके वर्गों का योग तीन सौ पैंसठ हो, जिनके दो क्रमागत धनात्मक पूर्णांक ज्ञात कीजिए जिनके वर्गों का योग तीन सौ पैंसठ हो, ये बताना है आपको। तो दो क्रमागत धनात्मक पूर्णांक देख लो कौन कौन से, एक हो गया एक्स, एक हो गया एक्स प्लस वन के वर्गों का योग तीन सौ पैंसठ है। दो क्रमागत धनात्मक पूर्णांक ज्ञात कीजिए, क्रमागत है एक्स और एक्स प्लस में वन, तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस में एक्स की स्क्वायर प्लस में एक प्लस में टू एक्स बराबर तीन सौ पैंसठ। तो ये हो जाएगा x square x square two x की स्क्वायर प्लस टू एक्स, और ये इधर आके माइनस का तीन सौ पैंसठ और प्लस का एक है तो माइनस का तीन सौ चौंसठ हो जाएगा बराबर जीरो। कॉमन लोगे तो एक्स स्क्वायर प्लस में एक्स माइनस में अट्ठारह दो एक सौ बयासी ये बनेगा। इस समीकरण को हल कर लेना, एक्स, एक्स का मान आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन ये ही टारगेट किया था मैंने, पहला ही क्वेश्चन टारगेट किया था कि ये क्वेश्चन करना है। इस एल एच एस को लेके चलेंगे, साइन कोस में चेंज करेंगे, ये आंसर आ जाएगा, वेरी सिंपल। ये भी क्वेश्चन बहुत ईजी है। आगे वाला जो आपको देखा है ना सेक और कॉस, सेक को किसमें चेंज करेंगे? अब सर जी इसको कैसे करेंगे मैं बता देता हूँ, चलो कोई बात नहीं, आपको नहीं आता मैं बता देता हूँ। सेक एल एच एस साइड लेके चलेंगे, एक के बराबर लेके आना ना, तो एक बटा साइन थीटा माइनस में साइन थीटा, साइन थीटा है ए रख दो, ए, ए दे रखा है, ए रख दो, ये है एक बटा कॉस ए माइनस में कॉस ए, और ये है साइन ए बटा cos A plus cos A बटा साइन ए। ठीक, अब इसका एलसीएम लेके हल कर सकते हैं। कल्पित माध्य विधि से माध्य ज्ञात करना था, कल्पित माध्य विधि से माध्य ज्ञात करना था, वेरी सिंपल है। कल्पित माध्य विधि से माध्य ज्ञात करना था, क्या करना था? सत्रह पॉइंट पांच मान के करना है क्या? निम्न बंटन का सत्रह पॉइंट पांच कल्पित माध्य मान के, कल्पित माध्य मान के, अच्छा कल्पित माध्य आपको ए का मान दे दिया भाई साहब ने, ए का मान सत्रह पॉइंट पांच दे दिया है, ये लेके आपको इसका समांतर माध्य ज्ञात करना था। बहुत ईजी है, कोई दिक्कत नहीं है, कर लोगे। नेक्स्ट इसके अथवा में बहुलक पूछा था, अरे अरे बहुलक करके आए, मुझे पता है खिलाड़ियों का है, खिलाड़ी बहुलक करके आए हैं, बहुत ईजी है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, बस हो गया क्या?
कंप्लीट हो गई, चलो ठीक है। तो इस प्रकार का ये आपका पेपर था। बताइए कितने नंबर आएंगे आपके कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। अच्छे से क्लास को शेयर करें, जिन भी विद्यार्थियों के पास या जो भी विद्यार्थी आपको जानते हैं उसके पास, सभी के पास क्लास का लिंक शेयर कर दें ताकि वो भी मिलान कर लें, उसको भी पता चल जाए किस प्रकार का पेपर आया था। चलेगा, आज की क्लास में इतना ही, नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं कुछ नए के साथ। जय हिंद, जय भारत।